Hello everyone, welcome to Agriculture Adda247. My dear student, last class में हम लोगों ने पढ़ा था ब्रीड्स के बारे में, आई मीन गोट की ब्रीड्स के बारे में, और आज हम लोग पढ़ेंगे शिप्स की ब्रीड्स के बारे में। तो बच्चों, शिप्स हमारी बहुत ज़्यादा यूज़फुल एनिमल्स में आती हैं, ठीक है। तो आज हम इनकी ब्रीड्स और इनके क्लासिफिकेशन के बारे में बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे, राइट। और ऐसी ऐसी इतनी प्यारे प्यारे फैक्ट, फैक्ट्स पढ़ेंगे जो आपके एग्जाम में आते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, और वहाँ पर आप लोग मुझे याद करोगे कि ये चीज़ तो मैम ने पढ़ाई थी, है ना। तो चलो बच्चे, जल्दी से आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको एक छोटा सा काम करना है। काम क्या है, अगर आपको मेरी क्लासेस अच्छी लग रही हैं तो आप agriculture adda247 के ऐप, आई मीन चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और फिर उसके बाद ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि जब आप ऐप को डाउनलोड करोगे तो आपको इसमें बहुत सारी क्विजेज मिलेंगी जो क्वांट्स, रीजनिंग, इंग्लिश और एग्रीकल्चर की, जो आपको हेल्प करेंगी IBPS FO, NABARD और बहुत सारे एग्जाम में, ठीक है बेटा। और इसी Video के डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको मिल जाएगा ऐप का लिंक, जहां से आप ऐप को डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है जी। चलिए तो अब बात करते हैं बेटा सबसे पहले हम शिप्स की ब्रीड की। तो बेटा शिप्स की ब्रीड की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पर जो हमारी शिप्स की ब्रीड है, इनमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें पढ़नी है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ने हैं। सबसे पहले हम इनके जूलॉजिकल नेम की बात कर लेते हैं। तो बेटा शिप्स का जूलॉजिकल नेम या फिर साइंटिफिक नेम की अगर हम बात करें तो वो है ओविस एरिस। और अगर हम इनकी फैमिली की बात करें वो है बोविडी, जो कई बार पूछी जाती है, राइट। और इनके क्रोमोसोम नंबर की बात करें बेटा तो इनका क्रोमोसोम नंबर जो है that is 54, कितना है, 54 है, राइट। तो ये कुछ स्पेसिफिक, ये कुछ बहुत ही स्पेशल और स्पेसिफिक चीज़ें हो गई शिप्स के बारे में जो हमने पढ़ी। अब पढ़ेंगे हम कुछ important facts about the sheep. तो बेटा इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में क्या-क्या चीज़ें हम लोग शिप्स के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले इनका वुल। तो शीप के वुल को क्या बोला जाता है, फ्लीस बोला जाता है। इनके ग्रुप को बोला जाता है फ्लॉक। इनमें जो, अ, पेल्ट एक टर्म इनके लिए यूज़ करा जाता है, पेल्ट पर्पस। जैसे एक ब्रीड होती है काराकुल, काराकुल नाम की एक ब्रीड होती है बेटा, और इस काराकुल ब्रीड को, इस काराकुल ब्रीड को पेल्ट पर्पस के लिए यूज़ करा जाता है, ठीक है। काराकुल ये एक्चुअली होती तो एग्जॉटिक ब्रीड है बच्चों, ठीक है, एग्जॉटिक ब्रीड होती काराकुल, ठीक है। इसको पेल्ट पर्पस के लिए यूज़ करा जाता है, तो skin removed by the slaughter, ठीक है। चलिए शेयरिंग में चलते हैं बेटा। तो शेयरिंग क्या होता है, शेयरिंग होता है ये बेसिकली exotic breeds में इसको भी ज़्यादातर यूज़ करते हैं। तो बच्चों ये बेसिकली क्या होता है, जब उनका वूल जो है, वूल प्रोडक्शन के लिए हम इनको यूज़ करते हैं, तो इनका वूल जब बहुत ज़्यादा हो जाता है, बहुत हैवी हो जाता है, तो उसकी क्लिपिंग कर ली जाती है और उसी क्लिपिंग को बोला जाता है बेटा शेयरिंग। क्या बोला जाता है, शेयरिंग बोला जाता है। अब चलते हैं last but not the least, tupping. Next term आ जाएगा बेटा हमारा टपिंग। टपिंग मीन्स होता है मेटिंग इन अ शीप। जब भी शीप आपस में मेटिंग करते हैं अपनी नेक्स्ट जनरेशन के लिए तो उसको बोला जाता है टपिंग। और ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछता है, ठीक है।
तो बच्चा लोग हमने पढ़े कुछ important facts about the sheep, जिसमें हमने पढ़ा उनके ग्रुप को क्या बोलते हैं, उनके मीट को क्या बोल, सॉरी उनके वूल को क्या बोलते हैं। अच्छा मीट को तो पता है ना आपको क्या बोलते हैं, मटन बोलते हैं, ठीक है। पेल्ट क्या होता है, शेयरिंग क्या होता है, टपिंग क्या होता है। तो अब ये सारे टर्म्स हमने पढ़ लिए, सारे टर्म्स हमें समझ में आ गए। चलो वेरी नाइस। अब आगे चलते हैं बेटा, अब हम बात करेंगे शिप्स की ब्रीड्स की, breeds of sheeps के बारे में पढ़ेंगे। तो भाई शिप्स की जो ब्रीड है बेसिकली इनको अलग-अलग बेसिस पे क्लासिफाई करा जाता है बच्चों। सबसे पहले आती है हमारी टेम्परेट रीजन की ब्रीड्स, मतलब जो हिमालयन रीजन की ठंडे एरियाज की ब्रीड है। इसके बाद आती है हमारी नेक्स्ट ब्रीड वेस्टर्न रीजन की ब्रीड्स, जो वेस्टर्न रीजन में होती हैं। फिर इसके बाद चलेंगे बच्चों हम आगे नेक्स्ट ब्रीड पे सदर्न रीजन की ब्रीड्स हैं, और फिर इसके बाद फाइनली आ जाएंगी हमारी ईस्टर्न रीजन की ब्रीड्स। तो बेटा बेसिकली एरिया वाइज हम ब्रीड्स को क्लासिफाई करते हैं, राइट। तो बच्चों temperate region, western region, southern region और ईस्टर्न रीजन, सारी जगह अलग अलग ब्रीड्स होती हैं। तो जैसे आपकी बाखरवाल हो गई, गद्दी हो गई, रामपुर बसेर हो गई, गुरेज हो गई, ये सारी की सारी जो ब्रीड्स हैं ये हैं आपकी टेम्परेट रीजन की ब्रीड्स। कौन कौन सी बताई मैंने आपको? गद्दी हो गई, ठीक है, गद्दी ब्रीड है, रामपुर बसेन है, इसके अलावा बाखरवाल है, ठीक है, बाखरवाल ब्रीड हो गई, गुरेज हो गई। तो ये जो ब्रीड्स होती है बच्चों, ये सारी की सारी ब्रीड्स आपकी टेम्परेट रीजन की ब्रीड है। अब हम बात करेंगे आपके वेस्टर्न रीजन की ब्रीड की बात या सेमी एरिड रीजन के ब्रीड्स की बात। तो बेसिकली राजस्थान साइड में जो ब्रीड मिलती है आपको, ठीक है, राजस्थान में, तो बेसिकली मागरा हो गया, हिसारडेल हो गया, पठानवाड़ी हो गया, ठीक है, ये ब्रीड्स आपको यहाँ पर मिलेंगी। अब बात करेंगे बेटा सदर्न रीजन की ब्रीड की, तो बेसिकली जैसे आपकी देक्कनी हो गई, ठीक है, देक्कनी हो गई, नेल्लौर हो गई, ठीक है, मंडिया हो गई, नीलगिरी हो गई, ठीक है, ये ब्रीड्स हमें सदर्न रीजन में देखने को मिलती हैं। अब बात करते हैं बेटा आपकी ईस्टर्न रीजन की ब्रीड्स की, तो बेसिकली छोटा नागपुर, गुंजन, तिब्बत, ये ब्रीड बेसिकली आपको कहाँ पर मिलती है, ईस्टर्न रीजन में मिल, देखने को मिलती हैं। तो ये तो मैंने आपको ओरली बता दिया कि ये ये ब्रीड आपको यहाँ यहाँ पर देखने को मिलती है। चलिए अब आगे चलते हैं। अब बेटा सबसे पहले बात करते हैं हम टेम्परेट रीजन की पहली ब्रीड की, जिसका नाम है गद्दी। क्या नाम है इसका? गद्दी। अब देखो बेटा, गद्दी जो ब्रीड है इसका होम ट्रैक कहाँ है? तो जम्मू कश्मीर में है, साथ ही साथ इसका हिमालयन रीजन भी है, ठीक है। तो हिमालयन रीजन, कश्मीर, जम्मू कश्मीर, ये बेसिकली इस ब्रीड का घर है, यानी कि यहाँ पर ये ब्रीड इजीली देखने को मिल जाती है। अब बेटा इस ब्रीड को यूज़ किस पर्पज़ के लिए करते हैं? तो इस ब्रीड में आप देख रहे हो वुल बहुत अच्छा है, है ना, बहुत अच्छी क्वालिटी का वुल है। तो यह इस ब्रीड को बेसिकली किसके लिए यूज़ करते हैं? Good quality of hot wool obtain from this. तो इस ब्रीड से बेटा हमें बहुत अच्छी, बहुत अच्छा वुल मिलता है, ठीक है। दूसरा बेटा फाइन क्वालिटी का वुल मिलता है, ठीक है, फाइन क्वालिटी का वुल मिलता है इस ब्रीड से हमें।
और वार्म वुल मिलता है। ठीक है बेटा, तो ये है हमारी गद्दी ब्रीड। इसको क्या बोलते हैं बच्चों हम? गद्दी ब्रीड। अब नेक्स्ट ब्रीड पे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट ब्रीड है हमारी रामपुर बसेर। क्या है बेटा? रामपुर बसेर ब्रीड है। तो रामपुर बसेर ब्रीड जो है बेटा ये भी आपकी Himalayan region, Jammu and Kashmir region की ब्रीड है, जैसा कि आप इसको देख सकते हो। अब बेटा इसको आप देख सकते हो कि इस ब्रीड को किस पर्पस के लिए यूज़ करा जाता है। तो बच्चों इस ब्रीड को यूज़ करा जाता है स्पेसिफिकली वुल प्रोडक्शन के लिए, राइट। इस ब्रीड को वुल प्रोडक्शन के लिए यूज़ करा जाता है। अब बच्चों जनरली हम देखते हैं कि हिमालयन रीजन में क्या होता है, चलने फिरने में प्रॉब्लम होती है। चलने फिरने में प्रॉब्लम मतलब ट्रांसपोर्टेशन की दिक्कत होती है, हर जगह तो रोड्स नहीं होती है, है ना। तो बेटा इस ब्रीड्स को यूज़ कर, इस ब्रीड को यूज़ करते हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए, लेकिन इस ब्रीड के मेल्स को यूज़ करते हैं ट्रांसपोर्टेशन पर्पज़ के लिए। तो जैसे हायर एल्टीट्यूड है वहाँ पर जाना है तो बेसिकली वहाँ पर जाने का काम कौन करेगा, वहाँ पर जाने में हेल्प करेंगे आपकी इस ब्रीड के जो एनिमल्स हैं, इस ब्रीड के जो मेल्स हैं वो यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन के लिए बहुत अच्छा काम करते हैं, राइट। तो ये हो गया रामपुर बसेर का काम। अब आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट ब्रीड आएगी हमारी बाखरवाल ब्रीड। कौन सी ब्रीड है बेटा? बाखरवाल। तो ये भी भाई हमारी हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हिमालयन रीजन यहाँ की ब्रीड है। अब इस ब्रीड का स्पेसिफिक फीचर क्या है, जैसा कि आप देख सकते हो इस ब्रीड को पीछे इसके ईयर्स लॉन्ग होते हैं, लंबे लंबे कान होते हैं और ये ब्रीड यूज़फुल होती है बेटा हमारी वुल के लिए। तो इससे बहुत अच्छी क्वालिटी का शॉल बनाया जाता है। क्या करा जाता है? बहुत ही अच्छी क्वालिटी का शॉल इस ब्रीड से बनाया जाता है। तो ये हमारी कुछ स्पेसिफिक और बहुत अच्छी ब्रीड होती है बेटा, जिनको शॉल बनाने के लिए यूज़ करा जाता है। कौन सी ब्रीड है? बाखरवाल। तो हमने कौन कौन सी ब्रीड पढ़ी है टेम्परेट में? हमने पढ़ी गद्दी, दूसरी हमने पढ़ी बाखरवाल और रामपुर बसेन। और इन तीनों का ओरिजिन प्लेस कहाँ पर है बच्चों? तो इन तीनों का ओरिजिन प्लेस है हिमाचल, जम्मू कश्मीर और हिमालय। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं बच्चों। अगली ब्रीड आएगी हमारी वेस्टर्न ब्रीड। अब चलते हैं हम वेस्टर्न ब्रीड्स पे। तो वेस्टर्न ब्रीड में सबसे पहले आएगी बेटा लोही। कौन सी ब्रीड आ गई हमारी? लोही। अब बेटा देखो लोही जो ब्रीड है बेसिकली ये लोही, इस ब्रीड का एक्चुअली अगर मैं बताऊं ये पंजाब है राजस्थान में तो ये ब्रीड मिलती है, इसी के साथ साथ ये ब्रीड पाकिस्तान में भी मिलती है। कहाँ पर मिलती है? पाकिस्तान में भी ये ब्रीड देखने को मिलती है। अब बच्चों आप देख सकते हो इस ब्रीड को, इसके ईयर जो होते हैं पेंडुलस होते हैं, लंबे होते हैं। कैसे होते हैं? इसके कान जो है बेटा वो पेंडुलस और पेंडुलस होते हैं, लंबे लंबे होते हैं। ये स्ट्रॉन्ग ब्रीड है और इसको लार्जेस्ट ब्रीड भी आप बोल सकते हो। वैसे नेल्लोर को भी हम लार्जेस्ट ब्रीड बोलते हैं, ठीक है। तो इनके ईयर्स जो होते हैं वो लंबे लंबे होते हैं इनके कान, और ये ब्रीड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। अब बच्चा लोग इन ब्रीड्स को बेसिकली हम किस पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं? तो मिल्क प्रोडक्शन पर्पज़ के लिए इन ब्रीड्स को हम यूज़ करते हैं। किस पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं बेटा?
इन ब्रीड्स को बेसिकली हम वुल प्रोडक्शन पर्पस के लिए यूज़ करते हैं और ये हमारी स्ट्रॉन्ग और लार्जेस्ट ब्रीड होती हैं बच्चों। देखो बेटा, मैंने जितने भी पॉइंट्स इसमें मेंशन किए हैं आपको सारे पॉइंट्स बिल्कुल ध्यान से सुनने और सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन सारे पॉइंट्स से डायरेक्टली आप एग्जाम में क्वेश्चन देखोगे तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा, चोकला। अब नेक्स्ट ब्रीड आ जाएगी बेटा हमारी चोकला। अब ये जो चोकला ब्रीड है ना, इसका एक स्पेसिफिक फीचर है। क्या स्पेसिफिक फीचर है बेटा? तो इसका स्पेसिफिक फीचर ये है कि इस ब्रीड को, इस ब्रीड का जो वुल होता है बहुत अच्छा होता है, कारपेट वुल के लिए ये ब्रीड फेमस होती है। लेकिन बेटा इस ब्रीड, इसके साथ साथ इस ब्रीड का एक और फीचर है कि इसको मेरीनो बोला जाता है, इंडियन मेरीनो। मेरीनो से बहुत अच्छी क्वालिटी का वुल मिलता है ना, बहुत अच्छा वुल मिलता है, बहुत ज़्यादा वुल मिलता है। तो बेटा इसको क्या बोला जाता है? इंडियन मेरीनो बोला जाता है। तो आप कहीं पर भी चोकला ब्रीड को देखोगे बेटा तो इसको बोला जाता है मेरीनो या फिर मेरीनो ऑफ राजस्थान। क्या बोला जाएगा? मेरीनो ऑफ राजस्थान भी इस ब्रीड को बोला जाता है। ये कारपेट वुल के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है बच्चों? कारपेट वुल के लिए ये ब्रीड सबसे ज़्यादा फेमस है, ठीक है। और इसका बेस्ट और फाइन क्वालिटी का वुल होता है। इसका क्या कैसा होता है? फाइन क्वालिटी का वुल होता है, ठीक है। तो medium quality of wool production, लेकिन वुल प्रोडक्शन मीडियम क्वालिटी में करती है, अच्छा खासा कर लेती है, ठीक है। इसका अगर ओरिजिन प्लेस देखें तो कहाँ है? बीकानेर, जयपुर और राजस्थान में। कहाँ पर है बेटा? तो बीकानेर, जयपुर और राजस्थान में इसका ओरिजिन प्लेस है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आप देख सकते हो इस ब्रीड को, इसका फेस जो है थोड़ा सा ब्लैक है और बाकी बॉडी इसका क्या है? नॉर्मल है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं बच्चों, अगली नेक्स्ट ब्रीड आ जाएगी हमारी मागरा। अब ये भी हमारी कौन से रीजन की ब्रीड है? वेस्टर्न की है। अब देखो बेटा यहाँ पर अगर हम बात करें तो बीकानेर, नागौर, इस पूरे प्लेस पे ये ब्रीड हमें देखने को मिलती है जिसको हम बोलते हैं मागरा। क्या बोलते हैं बेटा हम इस ब्रीड को? मागरा ब्रीड बोलते हैं। और ये मागरा ब्रीड बेसिकली हमारे नागपुर, चूरू, बीकानेर इस पूरे रीजन में देखने को मिलती है, ठीक है। इसका जो बॉडी होता है बेटा वो लाइट पिंक कलर का भी होता है, ध्यान रखिएगा, लाइट पिंक कलर का बॉडी इनका होता है। कैसा होगा? लाइट पिंक कलर की कवरिंग होती है बॉडी के ऊपर, ठीक है। लाइट पिंक कलर की कवरिंग होती है। इनकी बॉडी से वुल प्रोडक्शन होता है, बहुत अच्छा कारपेट वुल प्रोड्यूस करा जाता है। और प्रोडक्शन ऑलमोस्ट कितना होता है तो दो से ढाई, दो से पाँच किलो होता है लगभग, दो से पाँच किलो इसका क्या होता है? वुल प्रोडक्शन होता है। इनकी बॉडी से वुल प्रोड्यूस करा जाता है। बीकानेर, नागौर, कहाँ बताया मैंने आपको? चूरू, बीकानेर, नागौर। चूरू भी लिख देती हूँ मैं यहाँ पे ताकि आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं हो। चूरू, बीकानेर और नागपुर, ये बेसिकली क्या है बेटा? इसका ओरिजिन प्लेस है, ठीक है। इस इस जगह ब्रीड मिलती है और ये इसको कारपेट वुल के लिए यूज़ करा जाता है, ठीक है। और इनकी बॉडी अच्छी खासी होती है और इनको यूज़ करा जाता है वुल प्रोडक्शन के लिए, राइट। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा। अब आ जाएंगी हमारी सदर्न रीजन की ब्रीड। भाई सदर्न रीजन की जो हमारी ब्रीड है बच्चों, इसमें भी हमारी बहुत सारी ब्रीड्स हैं बेटा। जैसे ये अब सबसे पहले आती है मंडिया ब्रीड। मंडिया ब्रीड जो है बच्चों, मंडिया ब्रीड का स्पेशल फीचर क्या है? तो मंडिया ब्रीड का स्पेशल, कुछ स्पेशल फीचर है, इनकी बॉडी जो होती है पीछे से यू शेप में होती है, इस तरीके से इनकी बॉडी जो होती है पीछे से यू शेप में होती है। कैसी होगी बेटा? यू शेप में होगी फ्रॉम द एंड, पीछे के एंड से, ठीक है। और दूसरी बात, जैसे अभी हमने आगे पढ़ा था कि टॉलेस्ट ब्रीड है, लार्जेस्ट ब्रीड है लोई के लिए। लोई के लिए हमने पढ़ा था ना कि भाई ये लार्जेस्ट शीप होती है, लार्जेस्ट शीप बोलते हैं इसको। तो बेटा ये बेसिकली हमारी कैसी होती है, बहुत ही स्मॉलेस्ट होती है, बहुत छोटी ब्रीड होती है। तो ऐसे ही मंडिया को क्या बोलते हैं बेटा? मंडिया को बोलते हैं शॉर्ट स्मॉलेस्ट ब्रीड। क्या बोलते हैं? स्मॉलेस्ट ब्रीड इसको बोला जाता है। और इसका जो ओरिजिन प्लेस है बेटा वो कहाँ है? कर्नाटका है, ठीक है, कर्नाटका है। इस ब्रीड को यूज़ करा जाता है बेटा किसके लिए? मीट प्रोडक्शन पर्पस के लिए। जैसे किसी को वुल प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं, तो इस मंडिया ब्रीड को किसके लिए यूज़ करते हैं बच्चों? तो मंडिया ब्रीड को बेसिकली यूज़ करा जाता है किसके लिए? ये वाइट कलर की ब्रीड जो है इसको यूज़ करा जाता है मीट प्रोडक्शन के लिए। आप देख सकते हो इसको, this breed is use for और गुड फॉर मटन। तो मटन यानी कि मीट प्रोडक्शन के लिए इसको यूज़ करा जाएगा। साथ ही साथ इसका जो बॉडी है वो यू शेप का होता है, कर्नाटका इसका ओरिजिन प्लेस है, स्मॉलेस्ट ब्रीड होती है और इसी के साथ साथ वाइट कलर की होती है। इसका कलर कैसा है? वाइट कलर होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। नेल्लोर, नेल्लोर जो ब्रीड है बेटा इसका स्पेसिफिक फीचर ये होता है कि इसके हॉर्न से आप इसको पहचान सकते हो। हॉर्न से कैसे पहचान सकते हो? ये देखो, इसके कुछ इस टाइप के हॉर्न्स होते हैं, ये देखो इस टाइप के हॉर्न्स होते हैं, ठीक है, शिमर टाइप के। अब देखो बेटा, यहाँ पर अगर हम इन ब्रीड्स की बात करें तो ये आंध्र प्रदेश इनका ओरिजिन प्लेस है और इनको क्या बोला जाता है? टॉलेस्ट ब्रीड बोला जाता है। क्या बोला जाता है बेटा? टॉलेस्ट ब्रीड ऑफ शीप बोला जाता है। क्या बोला जाएगा? टॉलेस्ट ब्रीड ऑफ शीप इनको बोला जाएगा। ये आंध्र प्रदेश की ब्रीड है बच्चों और इन ब्रीड्स को मटन के लिए यूज़ करा जाता है। किसके लिए यूज़ करा जाता है बेटा? मटन प्रोडक्शन के लिए यूज़ करा जाता है। तो सीधी सी चीज़, ये आपकी आंध्र प्रदेश की सबसे टॉलेस्ट ब्रीड है। पूरी शिप्स में टॉलेस्ट ब्रीड होती है बेटा। और लोई को हम क्या बोलते हैं? लार्जेस्ट ब्रीड बोलते हैं। स्मॉलेस्ट ब्रीड कौन सी है? मंडिया है, ठीक है। अब देखो बेटा, और ये बेसिकली किसके लिए यूज़ करी जाती है? तो ये बेसिकली मटन यानी कि मीट पर्पस के लिए यूज़ करी जाती है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं बच्चों। अब नेक्स्ट आएगी हमारी रमनद वाइट। रमनद वाइट भी हमारी कौन सी ब्रीड है? ये हमारी सदर्न रीजन की ब्रीड है भाई। तो रमनद वाइट की बात करें बच्चों तो इनका भी, इनके भी बॉडी फीचर कुछ इस तरीके से होते हैं। और बेटा ये पहली बार ये ब्रीड हमारी थंजावुर में मिली थी, तमिलनाडु थं-, थंजावुर या रमनद बोल लो, ठीक है। तो तमिलनाडु थंजावुर जो है बेटा ये इसका ओरिजिन प्लेस है। और अगर हम इनके बॉडी की बात करें, ठीक है, तो अब अगर हम इनके बॉडी की बात करें तो इनके बेली में और लेग्स में क्या होता है? ब्लैक कलर की मार्किंग होती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। ये देखो ब्लैक कलर की बेली में, यानी कि नीचे की, नीचे वाली साइड में, पेट के नीचे वाले पार्ट में, नीचे बेली वाले पोर्शन में और लेग्स वाले पोर्शन में आपको डार्क ब्लैक कलर की मार्जिन, देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगी? डार्क ब्लैक कलर की मार्जिन और लेग्स में डार्क ब्लैक कलर की मार्जिन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। तो ये किसका स्पेसिफिक फीचर है भाई? रमनत रमनत ब्रीड का स्पेसिफिक फीचर है, ठीक है। अब देखो बेटा, इन ब्रीड्स को स्पेसिफिकली किसके लिए यूज़ करा जाता है? इन ब्रीड्स को, रमनत ब्रीड को स्पेसिफिकली इनको किसके लिए यूज़ करा जाएगा बेटा? तो हाँ, इनको जनरली अगर हम देखें तो रमनत ब्रीड को इनका एज सच कोई स्पेसिफिक नहीं है, थोड़ा बहुत मीट के लिए, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट आएगी हमारी नीलगिरी ब्रीड। अब क्या आएगी बेटा हमारी आगे? नीलगिरी ब्रीड आ जाएगी, ठीक है। अब नीलगिरी ब्रीड की बात करें बेटा तो नीलगिरी ब्रीड भी कहाँ है? साउथ की ब्रीड है। ये भी आपकी कहाँ की ब्रीड है बेटा? सदर्न रीजन की ब्रीड है, यानी कि साउथ की ब्रीड है, ठीक है। अब यहाँ पर बात करें बेटा तो ये ब्रीड बेसिकली हमारी तमिलनाडु वाले रीजन में देखने को मिलती है। कहाँ पर देखने को मिलेगी बच्चों? तो ये ये ब्रीड बेसिकली नीलगिरी ब्रीड हमारे सदर्न रीजन में देखने को मिलती है, ठीक है। इसके अलावा बच्चों इस ये बेसिकली वुल प्रोडक्शन के लिए बहुत अच्छी होती है और इनकी जो नोज़ होती है वो रोमन नोज़ होती है। ये इनका स्पेसिफिक फीचर होता है बेटा। क्या इनका स्पेसिफिक फीचर होता है? तो इनकी रोमन नोज होती है और साथ ही साथ इन ब्रीड्स में, इन ब्रीड्स का जो वुल होता है वो इन ब्रीड से वुल प्रोडक्शन किया जाता है और इनकी जो नोज़ होती है वो बेसिकली रोमन नोज़ होती है। जैसे आपने हमने गोट्स में भी देखा था ना, Roman nose, Roman nose, Roman nose हम पढ़ते थे, ऐसे ही इन शिप्स में बेटा नोज़ जो होती है वो बेसिकली रोमन नोज़ होती है और साथ ही साथ इनका जो वुल होता है बेटा वो काफ़ी अच्छा वुल इनसे प्रोड्यूस करा जाता है, ठीक है। ये होती है हमारी नीलगिरी ब्रीड्स, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट ब्रीड आएगी बेटा हमारी ट्राइची ब्रीड। अब ट्राइची ब्रीड देखने में ही थोड़ा सा अलग सी लगती है, इसका लुक बिल्कुल ही डिफरेंट है, ठीक है। तो ये ब्लैक कलर की ब्रीड होती है बेटा और बेसिकली अगर मैं बात करूँ तो ये छोटे छोटे एनिमल्स होते हैं, इनकी हाइट बहुत ज़्यादा नहीं होती है, ये बेसिकली छोटी छोटी ब्रीड्स होती हैं, ठीक है। तो ये ब्रीड्स ब्लैक कलर की शीप होती हैं और इनका जो बॉडी होता है बेसिकली उसमें ब्लैक कलर का कोटिंग हमें देखने को मिलता है, ठीक है। छोटे एनिमल है, ब्लैक कलर की कोटिंग होती है और ब्लैक कलर की शीप्स होती हैं, ठीक है। अब इनकी बात करें बेटा तो इनके जो मेल्स होते हैं, ठीक है, मेल्स में तो हॉर्न्स होते हैं लेकिन इनकी जो ईव्स होती हैं यानी कि फीमेल्स जो होती हैं उनमें हॉर्न्स नहीं है, ठीक है। मेल्स में हॉर्न्स होते हैं लेकिन फीमेल्स ईव्स जो होती हैं वो पोल्ड होती हैं यानी कि विदाउट हॉर्न्स। पुल्ड का, पोल्ड का मतलब क्या होता है? विदाउट हॉर्न्स, उसको बोलते हैं पुल्ड, ठीक है, पोल्ड। अब देखो ईयर्स जो होते हैं इनके शॉर्ट होते हैं and direct towards, direct downward and forward, इस तरीके से कान इनके कुछ इस तरीके से होते हैं, सीधे नीचे की तरफ स्ट्रेट होंगे, डायरेक्टली नीचे की तरफ बिल्कुल स्ट्रेट हॉर्न्स, स्ट्रेट ईयर्स होते हैं इनके, ठीक है। दूसरा इनकी जो टेल होती है वो बहुत छोटी होती है, तो यहाँ पर अगर आप बैक साइड में इनकी टेल देखोगे तो आपको बहुत छोटी सी टेल इनकी देखने को मिलेगी। तो इनकी टेल जो होती है वो बहुत ही शॉर्ट होती है, छोटी होती है और साथ ही साथ इनका जो आ, मीट होता है, एक्चुअली में इनका जो मीट होता है वो थोड़ा सा क्या होता है, हेयरी होता है और कोर्स होता है। कैसा होता है? हेयरी होता है और थोड़ा सा कोर्स होता है इनका फ्लीस एंड uh, मतलब थोड़ा सा हार्ड जैसा होगा, हम ये बोल सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा मीट जनरली हमें इन ब्रीड्स में देखने को मिलता है। तो बेटा ट्राइची ब्रीड की बात करें तो ट्राइची ब्रीड्स क्या है, ब्लैक कलर की शीप होती हैं, इनमें ब्लैक कलर की कोटिंग देखने को मिलती है। इनके जो मेल्स होते हैं बेसिकली उनमें हॉर्न्स होते हैं, लेकिन फीमेल्स में हॉर्न्स नहीं होते हैं। इनके जो ईयर्स यानी कि कान जो होते हैं वो नीचे की तरफ होते हैं, ठीक है, डायरेक्टली टुवर्ड्स दी अगर मैं बोलूँ डाउनवर्ड्स होते हैं। और दूसरा इनकी जो टेल होती है वो बहुत छोटी यानी कि स्मॉल होती है और साथ ही साथ इनका जो मीट होता है वो बेसिकली कैसा होता है, कोर्स होगा और हेयरी होता है जनरली, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, exotic breeds की बात करते हैं बेटा। तो कुछ exotic breeds हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा इनकी बात कर लेते हैं। तो कौन कौन सी एक्सॉटिक ब्रीड है, अब देखो बेटा यहाँ पर शीप्स में कुछ ब्रीड्स हमारी क्रॉस ब्रीड्स भी हैं और कुछ हमारी एक्सॉटिक ब्रीड भी हैं, तो बिल्कुल ध्यान से आपको सुनना है सारी ब्रीड्स, ठीक है। अब देखो बेटा exotic breeds की बात करें तो यहाँ पर बेसिकली रैम्बुलेट हो गया, कोरिडेल हो गया, लिनकोलन हो गया, कराकुल हो गया, मेरिनो हो गया, ये सारी ब्रीड्स जो हैं बेटा ये सारी की सारी आपकी exotic breeds हैं। कौन कौन सी? मेरिनो, रैम्बुलेट, कोरिडेल, लिनकोलन, कराकुल और इसके अलावा एक और ब्रीड होती है बेटा जिसको हम बोलते हैं डॉर्सेट। कौन सी ब्रीड है बेटा? डॉर्सेट, ठीक है, डॉर्सेट। तो ये सारी की सारी जो ब्रीड है बेटा ये exotic breeds होती हैं, ठीक है। सबसे पहले मेरिनो की बात कर लेते हैं बेटा। तो मेरिनो जो है बेसिकली ये स्पेन की ब्रीड है। कौन सी ब्रीड है, कहाँ की ब्रीड है? स्पेन की ब्रीड है और इससे ऑलमोस्ट 80% वूल प्रोड्यूस करा जाता है। कितना? ऑलमोस्ट 80% वूल इससे प्रोड्यूस करा जाता है, ठीक है। मतलब जितना भी वर्ल्ड में वूल होता है उसका लगभग 80% इससे आता है, ठीक है। ये बेसिकली ऐसी ब्रीड्स होती है जो लगभग ज़्यादातर इन्वायरमेंट में सर्वाइव कर लेती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, मेरिनो बोलते हैं। तो ये वूल प्रोडक्शन करती है बच्चों और ज़्यादातर इन्वायरमेंट में इजीली सर्वाइव कर लेती है, ठीक है। दूसरा अगर हम इसके बारे में बात करें गाइस तो ये क्या करती है, हाईएस्ट वूल प्रोडक्शन करती है, ठीक है। हाईएस्ट वूल प्रोड्यूसिंग शिप है। कैसी है? हाईएस्ट वूल प्रोड्यूसिंग शिप है। ये पॉइंट अगर हम लिखें तो हाईएस्ट वूल प्रोड्यूसिंग शिप है। क्या है? हाईएस्ट वूल प्रोड्यूसिंग शीप होती है ये, ठीक है। कौन सी? मेरिनो की अगर हम बात करें, ठीक है। चलिए अब आगे नेक्स्ट की बात करते हैं बेटा। दूसरी आ जाएगी हमारी रैम्बुलेट। अब देखो बेटा रैम्बुलेट एक बहुत अच्छी क्वालिटी की ब्रीड है और इसको चोकला के साथ और मालपुरा बहुत सारी ब्रीड्स के साथ इसको क्रॉस करवा के अच्छी अच्छी ब्रीड्स को बनाया गया है, ठीक है। तो रैम्बुलेट की बात करें बेटा तो बेसिकली रैम्बुलेट जो है ये भी कैसी है हमारी, अब ये डुअल पर्पस ब्रीड होती है। देखो ध्यान से देखो, ये डुअल पर्पस ब्रीड होती है और ये भी स्पेन की ब्रीड है। इसका नेटिव कहाँ है? स्पेन है, ठीक है। तो स्पेन की ब्रीड है बच्चों और ये बेसिकली अच्छी क्वालिटी का वुल भी प्रोड्यूस करती है और डुअल पर्पस ब्रीड भी है।
ठीक है। मीट वीट हर चीज़ के लिए इसको यूज़ करा जाता है, ठीक है। तो बहुत अच्छी क्वालिटी की ब्रीड है, इसको डुअल पर्पस ब्रीड है, इसको बहुत सारी ब्रीड्स के साथ क्रॉस भी कराया जाता है, जैसे चोकला हो गया, रामपुरा, ये सॉरी मालपुरा हो गया, ठीक है। इन ब्रीड्स के साथ क्रॉस करके इसकी नई ब्रीड भी बनाई जाती है। तीसरी आती है बच्चों कोरिडेल। अब कोरिडेल ब्रीड का स्पेसिफिक फीचर क्या है बेटा? तो ये भी आपकी क्या है, डुअल पर्पस ब्रीड है और न्यूजीलैंड की ब्रीड है। कहाँ की है बच्चों? न्यूजीलैंड की ब्रीड है, ठीक है। न्यूजीलैंड इसका ओरिजिन प्लेस है और ये डुअल पर्पस ब्रीड है। डुअल पर्पस ब्रीड मीन्स इसको वुल और मीट दोनों के लिए यूज़ करा जाता है बच्चों। अभी इसके इन सब के डायग्राम्स भी आपको देखने, इन सब के पिक्चर्स भी आपको देखने हैं। अभी हम इनके पिक्चर्स भी देखेंगे और इनको अच्छे से आइडेंटिफाई भी करेंगे, ठीक है बच्चों। तो बेसिकली इस ब्रीड को किसके लिए यूज़ करा जाता है? तो इस ब्रीड को मेजरली आपके वुल और मीट पर्पस के लिए यूज़ करा जाता है। अब नेक्स्ट चलते हैं बेटा लिनकोलन में। लिनकोलन जो है बेटा ये इंग्लैंड की ब्रीड है एक्चुअली, ये भी एक्सॉटिक ब्रीड है और कहाँ की ब्रीड है बेटा? इंग्लैंड की ब्रीड है। तो Lincoln is the breed from the England, England की ब्रीड है बेटा। और इस ब्रीड का स्पेसिफिक फीचर ये है लिनकोलन का कि इसकी बॉडी में कोर्स वुल प्रोड्यूस करा जाता है। इसकी बॉडी से क्या होता है बेटा? कोर्स वुल यानी कि जो हार्ड वुल होता है उसका प्रोडक्शन करा जाता है। क्या करा जाता है बेटा? कोर्स वुल यानी कि कोर्स वुल का प्रोडक्शन करा जाता है, यानी कि बिल्कुल हार्ड वुल इसकी बॉडी से निकाला जाता है, हार्ड वुल इसकी बॉडी से प्रोड्यूस करा जाता है। क्लियर हो गई बात, ठीक है। तो रैम्बुलेट, लिनकोलन, कोरिडेल और मेरिनो, इन ब्रीड्स के बारे में हमने पढ़ा। अब थोड़ा सा कराकुल के बारे में भी पढ़ ले। तो बेटा कराकुल जो ब्रीड होती है बेसिकली कैसी ब्रीड है? तो बेटा सबसे पहले तो ये हॉट हॉट और कोल्ड हर एक क्लाइमेटिक कंडीशन में इजीली सर्वाइव कर लेगी। मतलब आप हम ये बोलें तो इसकी एडेप्टेबिलिटी बहुत अच्छी है, ठीक है। कि जैसे कुछ ब्रीड्स होती है ना जो जल्दी होती तो बहुत अच्छे हैं लेकिन किसी भी इन्वायरमेंट में इजीली वो सर्वाइव नहीं कर पाती हैं, तो ऐसा इस ब्रीड के साथ बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है बेटा। ये क्या है, इजीली अडेप्ट कर जाती है, हॉट हो या कोल्ड कंडीशन हो, कहीं पर भी हो, ये ब्रीड सबसे पहले तो इजीली रह पाती है, ठीक है। दूसरा बेटा इसको पेल्ट पर्पस के लिए यूज़ करते हैं। किसके लिए यूज़ करते हैं? पेल्ट पर्पस के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। और इस ब्रीड की बेटा जो इसके जो लैम्ब हैं, ठीक है, इसके जो लैम्ब है उनकी डिमांड बहुत अच्छी है। इसके जो लैम्ब है, लैम्ब यानी कि इसका बेबी, इसका मेमना जो है, ठीक है, इसके जो लैम्प्स हैं उनकी बहुत अच्छी डिमांड है। इसको पेल्ट पर्पस के लिए यूज़ करा जाता है बेटा, ठीक है। और इसका जो वूल है बेसिकली उसको काफ़ी ज़्यादा यूज़ करा जाता है, ठीक है। कोट्स या गारमेंट्स वगैरह बनाने के लिए बहुत अच्छा यूज़ करा जाता है। इंडिया में अगर मैं देखूँ तो कोट्स और गारमेंट्स वगैरह बनाने के लिए इसका यूज़ करा जाता है। कौन सी ब्रीड का बेटा? कराकुल का। तो यहाँ पर हमने सारी ब्रीड्स पढ़ी बच्चों। एग्जॉटिक में रैम्बुलेट हमने पढ़ी, लिनकोलन हमने पढ़ी, कोरिडेल हमने पढ़ी, मेरिनो हमने पढ़ी और काराकुल हमने पढ़ी। और ये भी पढ़ा कि ये ब्रीड कहाँ कहाँ की ब्रीड है, ठीक है। डॉर्सेट ब्रीड की बात करूँ बेटा तो डॉर्सेट ब्रीड जो है basically Dorset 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 breed जो है बेटा ये भी बेसिकली इंग्लैंड की ब्रीड है। कहाँ की ब्रीड है बच्चों?
ये भी बेसिकली आपके इंग्लैंड रीजन की ब्रीड है, ठीक है, डोरसेट ब्रीड। और डोरसेट ब्रीड का साउथ इंग्लैंड की है एक्चुअली, ठीक है, साउथ इंग्लैंड की है। और इस ब्रीड को बेटा यूज़ करा जाता है मीट प्रोडक्शन पर्पज़ के लिए। किसके लिए यूज़ करा जाएगा बच्चों? मीट प्रोडक्शन पर्पस के लिए यूज़ करा जाएगा, क्योंकि इसका जो मीट है वो बेसिकली बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है। तो बच्चा लोग इसको यूज़ करते हैं हम किसके लिए? मीट प्रोडक्शन के लिए, ठीक है। तो अब इंडिजिनस breeds के बारे में तो हमने पढ़ा ही, एग्जॉटिक ब्रीड के बारे में भी पढ़ लिया है ना, कि कौन कौन सी एग्जॉटिक ब्रीड है, बेसिकली इनको किस किस पर्पज़ के लिए यूज़ करा जाता है। इसके अलावा बच्चों कुछ न्यू breeds भी होती हैं शिप की, कुछ न्यू breeds भी हैं, उनके बारे में भी मैं आपको बता दूँ। जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा अविकालीन, अविवास्त्रा पढ़ा है, हिसार डेल, कुछ ऐसी breeds के बारे में पढ़ा है, डेफिनेटली पढ़ा होगा। तो बेटा सबसे पहले मैं बात करती हूँ अविकालीन की, ठीक है, अविकालीन की, जैसे अविवास्त्रा, अविकालीन। चलो पहले आ, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं अविवास्त्रा, ठीक है। अविवास्त्रा सुना होगा आपने बेटा, इनसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं क्योंकि ये क्रॉस ब्रीड है। क्या है बेटा? ये सारी की सारी breeds आपकी क्रॉस ब्रीड है। तो अविवास्त्रा की बात करें बेटा, तो अविवास्त्रा जो ब्रीड है बेसिकली ये अविका नगर में इसको डेवलप करा गया है। कहाँ? अविका नगर में। कहाँ पर बेटा? अविका नगर में इसको डेवलप करा गया है अविवास्त्रा ब्रीड को, ठीक है। और इसको बनाया कैसे गया, तो मैंने आपको बोला था ना, रैम्बुलेट का क्रॉस करा गया है। रैम्बुलेट जो है बहुत अच्छी क्वालिटी का, उसका क्रॉस करा गया है। तो वही इसी रैम्बुलेट को चोकला के साथ क्रॉस करा गया। किसके साथ क्रॉस करा गया बेटा? चोकला के साथ में इसी रैम्बुलेट को क्रॉस करा गया। तो चोकला जो है बेटा वो फीमेल है और रैम्बुलेट जो है वो मेल है, ठीक है। रैम्बुलेट क्या है बेटा? वो मेल है। तो इन दोनों का क्रॉस करके जो नई ब्रीड बनाई गई that is अविवास्त्रा। क्या है बेटा? अविवास्त्रा है, ठीक है। और ये बेसिकली क्लॉथ पर्पस के लिए इसका वूल यूज़ करा जाता है। इसका जो फाइबर है उसको क्लॉथ पर्पस के लिए यूज़ करा जाता है, यानी कि अगर हम देखें बेटा तो उसको कपड़े बनाने के लिए यूज़ करा जाता है, कपड़ों के लिए उसको यूज़ करा जाता है, क्लॉथ पर्पस के लिए आप इसको क्या करते हो, यूज़ करते हो, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा क्रॉस है बच्चों। दूसरी हम बात करते हैं बेटा अविकालीन की, अविकालीन ब्रीड। अब ये तो अविवास्त्रा पढ़ लिया, रैम्बुलेट और चोकला का क्रॉस क्या है? रैम्बुलेट और चोकला का क्रॉस है अविवास्त्रा। अब अगले ब्रीड पे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट ब्रीड है हमारी अविकालीन। अब अविकालीन के बारे में भी पढ़ लो, अविकालीन किसका क्रॉस है? तो भाई क्या अविकालीन में भी रैम्बुलेट है? बिल्कुल है रैम्बुलेट, बिल्कुल है इसमें भी रैम्बुलेट। तो यहाँ पर बेटा हम क्या करते हैं, रैम्बुलेट का जो क्रॉस है जिसे मैंने आपको बताया था, इसी रैम्बुलेट का क्रॉस मालपुरा ब्रीड से करवाते हैं। किससे करवाएंगे बच्चा? मालपुरा ब्रीड से करवाएंगे। और जब हम इसका क्रॉस करवाते हैं तो हमें मिलती है अविकालीन ब्रीड, ठीक है। और ये बेटा कारपेट मेकिंग के लिए बहुत अच्छी है। किसके लिए अच्छी है बेटा? कारपेट मेकिंग के लिए। वो तो क्लॉथिंग के लिए अच्छी थी, वो तो क्लॉथिंग के लिए अच्छी थी, कपड़े बनाने के लिए। ये किसके लिए बेटा? ये कारपेट मेकिंग के लिए बहुत ही अच्छी और बेस्ट क्वालिटी की ब्रीड है। इसको क्या बोलते हैं बेटा हम? इसको बोलते हैं अविकालीन ब्रीड। अब आपको ये बताना है बच्चों मुझे कि हिसार डेल जो ब्रीड है बेटा, हिसार डेल जो ब्रीड है ये किस किस का क्रॉस है और इसको कहाँ डेवलप करा गया था, कहाँ डेवलप इसको करा गया था, ठीक है। तो हिसार डेल किसका क्रॉस है, इसको कहाँ डेवलप किया गया था, जैसे अविकालीन और अविवास्त्रा है तो इसको सी एस डब्ल्यू आर आई में करा गया था, ठीक है। Central sheep wool research institute जो है राजस्थान में टोंक डिस्ट्रिक्ट में, इसको वहाँ पर सबसे पहले डेवलप करा गया था, ठीक है। सी एस डब्ल्यू आर आई में, central sheep wool research institute Tonk में, अविकालीन को भी और अविवास्त्रा को भी, दोनों ब्रीड्स को। लेकिन अब आपको ये बताना है कि जो भाई हमारी हिसार डेल ब्रीड है, इसको ये पहले तो किस किस का क्रॉस है, इसको किस पर्पस के लिए यूज़ करा जाता है, और दूसरा पर्पस भी आपको लिखना है किस किस का क्रॉस है, और दूसरा इस ब्रीड को कहाँ पर बनाया गया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बेटा आपको मुझे बतानी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इनको सबको देख लीजिए, ये सारी ब्रीड्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगी, एक एक करके सारी ब्रीड्स हैं। रैम्बुलेट भी है, लिनकोलन भी है, इसमें आपकी आ, ये सारी ब्रीड्स हैं इसमें आपकी, ठीक है। मेरिनो, सारी ब्रीड्स हैं बेटा आपकी। तो इनमें से आप सारी ब्रीड्स को देख सकते हो, जैसा पीछे सीक्वेंस था, जैसे मैंने आपको पीछे बताया था सीक्वेंस, ये देखिए पुरानी वाली इसमें Rambouillet, Corriedale, Lincoln, Merino and Karakul. अब ऐसे ही आपको सेम ये सीक्वेंस मिलेगा, ठीक है बेटा। तो कराकुल बिल्कुल डार्क ब्रीड है, ऐसे ही आपके लिनकोलन, सारी सारी ब्रीड्स आपकी इसी तरीके से इसी सीक्वेंस में है, ठीक है बेटा, ओके। तो ये आज हम लोगों ने पढ़ा बच्चों शीप की ब्रीड के बारे में। तो I think कि अब आपको शीप ब्रीड क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे लाइक ब्रीड से रिलेटेड, उनके नेटिव से रिलेटेड कि उनका नेटिव प्लेस कहाँ है, दूसरा किस पर्पज़ के लिए उन्हें यूज़ करा जाता है, तो अब I think इसमें आप कंफ्यूज नहीं होगे क्योंकि ये हमने बहुत अच्छे से पढ़ लिया है, ठीक है बच्चों। तो ऐसे ही यार अगर आपको बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट पढ़ने हैं बच्चों तो उसके लिए do subscribe agriculture Adda247, और साथ ही साथ इस Video के लिंक में डिस्क्रिप्शन, सॉरी इस Video के डिस्क्रिप्शन में जो एक ऐप लिंक है उससे आप ऐप को इंस्टॉल कर दीजिए ताकि आपकी preparation और बेस्ट हो सके। तो चलिए बच्चों नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, अपना ख्याल रखिएगा, bye bye, thank you and have a nice day.